बजट में जो टैक्स के प्रपोजल है, उसमें मेन तीन पिलर है। पहला ये है कि ये बजट के टैक्स प्रपोजल के द्वारा जो देश का विकास है और देश की एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की जो ज़रूरत है, उसको पूरा करने की कोशिश की गई है। सबसे पहले तो ये किया गया है कि भाई नई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, उन सब के लिए 25 परसेंट का कॉरपोरेट इनकम टैक्स ग्रोथ लगेगा। मुझे लगता है कि इससे काफ़ी सारी नई इन्वेस्टमेंट आ सकती है मैन्युफैक्चरिंग में इंडिया में और उससे बहुत बड़ी एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। दूसरा है कि हमने जो विस्तृत रूप से ड्यूटी स्ट्रक्चर में चेंज किया है, excise duty, CVD and basic custom duty में, वो सब इस पर्पज़ से किया गया है कि अभी जब ग्लोबल सॉफ्टनिंग हो रहा है, पूरे विदेशों का माल भी ऐसे ही बिक, बिकता नहीं है, तब हम अपनी इंडस्ट्री को, डोमेस्टिक इंडस्ट्री को कैसे प्रोत्साहन दें कि जिससे उनको अपना अपना जो कामकाज है वो अच्छी तरह से करने का मौका मिले। एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करने का एक दूसरा तरीका बजट में जो सोचा गया है वो है हाउसिंग सेक्टर और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को बढ़ावा देना। अब इसके लिए एक पूरा पैकेज दिया गया है हाउसिंग के लिए कि जिसमें न सिर्फ इंडिविजुअल हाउस लोन लेने वालों के लिए कुछ छूट दी गई है, लेकिन जो कंपनियां अफोर्डेबल हाउसिंग, मतलब कि 60 स्क्वायर मीटर, 600 स्क्वायर फीट का जो मकान है, फ्लैट है छोटा सा, उसको बनाने वाली कंपनियों को भी इनकम टैक्स में से छूट दी गई है। इसके अलावा जो इन्वेस्टमेंट आता है रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट या इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट के माध्यम से, उनको भी टैक्स की कुछ छूट दी गई है, उनको डीडीटी भरने में से मुक्ति दी गई है। इससे भी काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट हाउसिंग सेक्टर में आ सकता है। तो ये कुल मिला के जो पूरा पैकेज है उसका पहला पहलू ये है, सबसे प्रथम पहलू ये है कि इससे ग्रोथ और एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा मिले। दूसरा जो टैक्स प्रपोजल का पहलू है वो है कि जितने लिटिगेशन है टैक्स के बारे में उसको काफ़ी रिड्यूस करना, और टैक्स को रिड्यूस करने के लिए जो अलग-अलग स्कीमें विस्तृत प्रकार से डिक्लेयर हुई है उसमें से एक है डिस्प्यूट रिजोल्यूशन स्कीम। अभी आज की तारीख में करीब साढ़े पाँच लाख करोड़ के डिस्प्यूट सिर्फ प्रथम लेवल पे पेंडिंग है, जहाँ की कमिश्नर अपील के लेवल पे पेंडिंग है। करीब तीन लाख केसेस ऐसे हैं जो पेंडिंग हैं।
इनके लिए हमने एक सुविधा कर दी है कि अगर वो अपना केस निपटाना चाहे तो सिर्फ अपना जो मूल प्रिंसिपल अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट है वो plus principal amount of tax due है वो प्लस उस तारीख जब तक ये असेसमेंट ऑर्डर आया उस तारीख तक का ब्याज सूद दे के वो इस केस का निपटारा कर सकते हैं। पेनल्टी छोटे केस में माफ़ की जाएगी और बाकी के केस में penalty will be taken at the rate of 10 lakh से ऊपर का अगर टैक्स का डिस्प्यूट है तो 25 percent of minimum imposable penalty, which means कि ओनली 100 परसेंट का 25 परसेंट, which means कि only if it is a 30 percent tax then 7.5 percent penalty will be taken. तो ये भी एक बहुत बड़ी डिस्प्यूट रिजोल्यूशन स्कीम है। इसके अलावा पेनल्टी के जो दर थे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के, वो था कि मिनिमम 100 परसेंट था और मैक्सिमम 300 परसेंट। इसको बदल के अब हमने ये कहा है कि कुछ चीज़ें ऐसी होगी जिसमें थोड़ी सी गलती हो जाने से कोई पेनल्टी नहीं लगेगी, और कुछ चीज़ें ऐसी होती होगी कि जिसमें अंडर रिपोर्टिंग किया गया है तो उसको सिर्फ 50 परसेंट की पेनल्टी देनी पड़ेगी, और उसके बाद अगर आपने मिस रिपोर्टिंग किया है या कोई चीज़ छुपाने की कोशिश की है या फर्जी अकाउंट लिखे हैं तब जाके आपको 200 परसेंट तक की पेनल्टी हो सकती है। लेकिन maximum penalty also has been reduced from 300 percent to 200 percent. और इसमें जो डिस्क्रिशन था टैक्स ऑफिसर का उसको ख़त्म किया गया है। जब टैक्स का डिस्प्यूट होता है तो डिमांड को स्टे करने में भी बड़ी दिक्कत आती है। टैक्स ऑफिसर इंसिस्ट करते हैं कि आप 50 परसेंट भर दीजिए या पूरा 100 परसेंट भर दीजिए तभी हम आपको देंगे स्टे। तो ये डिस्क्रिशन को भी ख़त्म किया गया है और डिपार्टमेंट की तरफ से ये सूचना जारी की गई है कि अगर कोई एस एस सी पंद्रह परसेंट तक देने के लिए तैयार है तो उसको बिना झिझक के स्टे दिया जाए। अगर असेसिंग ऑफिसर को ये लगता है कि स्टे पंद्रह परसेंट में नहीं देना चाहिए तो उसको अपने ऊपरी ऊपर वाले अधिकारी की अनुमति लेनी पड़ेगी। इस तरह की एक स्कीम ये बनाई गई है। कुल मिला के जो तीसरा पिलर है उसमें ये है कि छोटे टैक्स पेयर के लिए बहुत रियायतें दी गई है, खास करके जो पाँच लाख से कम आमदनी है जिसकी आय आई है उनके लिए कुल मिला के करीब दो स्कीम में से उनको फ़ायदा हो सकता है कि अपनी टैक्स की लायबिलिटी एक एक आदमी को छः हज़ार छः सौ रुपये तक की उसमें छूट का प्रावधान किया गया है। तो कुल मिला के बजट में एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा देने की कोशिश की गई है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और सेल्स सर्विस टैक्स और एक्साइज डिपार्टमेंट के लिटिगेशंस को कम करने की कोशिश की गई है और कुछ रियायतें छोटे लोगों को भी दी गई है जिससे सबको फ़ायदा है।